लखनों में एक बस फिर गोलियों की तर्टराहत से देहली राजधानी ताज़ा मामला थाना गोमती नगर के विनीत खंड का है जहां बेखौफ बदमाश ने पी डबल्यू डी के ठेकेदार और एललबी के 25 वर्षे चात्र को गोली मार कर मौके से फरार हो गए बतादे की गोली लगने से पीडित वही घायल अवस्था में जमीन पर गिर गया गोली चलने के लिए अवार सुन लोग मौके पर पहुँच गया और तुरंट पोलिस को सूशना दी सूशना मिलते ही मौके पर पहुँची पोलिस ने घायल को तुरंट अस्पतार में भरती कर जहां पर घायल का इलाज चल रहा है वहीं मौके पर पहुंचे पुलिस ने पुलिस के अधिकारियों ने घायल को पूश्टाच कर आरोपी को पकड़ने के लिए काम शुरू कर दिया और कुछ घंटों में आरोपी बदमाश को गिरफतार कर लिया गया फिरित ने बताया कि द कि देने मारी ब्या जहां पर मारी जह पूरिया किया वज्जे थी और वजह यह थी ती कि बसकाली थोड़ा सा प्राइब रहिए बाहाई चारे में मैंने अपने नंबर से फून में कहा मेरे दोस्त ने उनको भून के बातिशी बात प्र बंदस आ गई बैया गल्पी होगी विए विए उन्हों नेमार की बोली अब क्या बता है विए तुन ने बिफुल खंड पर रहने वाले हैं अपने गल्ती होगे विए अपस में गल्ती होगे वाहिचारे में आप क्या बता है थाना गुंती नगर शेत्र में कल राट सड़े राट बजी घटना इकफारी की सुचना प्राप थोई थी पुलिस को पुलिस वह मौके पे गई गहाल को ततकाल अस्पताल बेजा गया उपचार है उनका नाम अंकुर तिवारी है और मूलता आजमगड जिले के रहने वाला है इस पे ततकाल टीम मनागा के रवाना किया गया फिवतारी का हित्तु प्यास किया गया और देर राट धरंजा सिंग जो मुख्य अभ्यूक्त है इसमें उसे फिवतार कर लिया गया है यह दोनों लोग आप रसमें परिचित हैं मित्रते दोनों लोगों के बीच में किसी प् परश्ट नहीं हो पाया है अब यह तहरीर प्राप्त नहीं होई है तहरीर प्राप्त होने के बाद मुकंदा पंच्चित करके उचित में विधानिक कारवाई की जाएगे 120 दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका Life24 Media Institute, Admission Open, Registration के लिए कॉल करें 95604-64-170